नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, अगर आप अपने लिए आसियाना यानी कि घर बना रहे हैं दोस्तों, तो हर एक चीज की जानकारी लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि अगर आपके बाथरूम में कुछ गलतियां हो जाए दोस्तों, जैसे कि प्लानिंग करने में कुछ दिक्कत आ जाती है, बहुत से लोग जो है वो इंजीनियर से कंसल्ट नहीं करते हैं, डायरेक्ट जो है वो अपना घर banwane लगते हैं और उनको बीच में परेशानी आती है। तो इसलिए दोस्तों एक आइडिया मैं आपको दे रहा हूं। ये देखिए, ये किचन है और ये है बाथरूम है, ठीक है। और इस हाउस ओनर के साथ दिक्कत ये है दोस्तों कि ये जो है वो घर के जो बगल का एरिया है दोस्तों, उसमें उन्होंने किसी भी तरह का एक इंच का भी जगह दोस्तों इन्होंने नहीं छोड़ा है। अब दोस्तों दिक्कत ये आ रही है कि ये दोस्तों यहाँ पे ventilation नहीं लगा सकते हैं और ventilation नहीं लगा सकते हैं। राइट साइड में इनका सीढ़ी रूम है दोस्तों, लेफ्ट साइड में इनका किचन ही है, तो वहां ventilation नहीं कर सकते हैं। और किचन बिल्कुल ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि सटा हुआ है। तो अगर हम बाहर की तरफ ventilation नहीं देते हैं दोस्तों, तो क्या होगा कि जो हमारा बाथरूम का जो स्मेल है दोस्तों वो पूरे घर में फैला रहेगा दोस्तों। बगल में किचन है, मतलब पूरा का पूरा माहौल खराब हो जाएगा। ये दोस्तों ये जो ये हॉल का एरिया, ठीक है, तो पूरा का पूरा एरिया ही दोस्तों खराब हो जा रहा था। इसलिए दोस्तों इन्होंने एक बहुत ही अच्छा काम किया है। तो आप भी इस तरह से दोस्तों ये सीढ़ी रूम पे ही दोस्तों इन्होंने ventilation दे दिया है। क्योंकि बिना ventilation के अगर आप बाथरूम रखते हैं तो आप बिल्कुल परेशान हो सकते हैं, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से ये ventilation बनाया गया है। देखिए बगल में जस्ट जो है वो सीढ़ी रूम है और सीढ़ी रूम का जो लैंडिंग है दोस्तों, इसी लैंडिंग पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ventilation बनाया गया है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से बहुत कुछ तो नहीं, लेकिन एक छोटा सा जानकारी, एक छोटा सा हिंट आपके लिए मिल गया होगा कि दोस्तों अगर आप अपने लिए घर बनवा रहे हैं दोस्तों तो किस तरह से सिचुएशन आने को हम हैंडल कर सकते हैं। बिल्कुल भी घबराना नहीं है दोस्तों, हर चीज का सॉल्यूशन होता है। और इनके पास दिक्कत ये थी दोस्तों कि इनके पास जमीन की एक्चुअल में कमी थी। अगर मान लीजिए दो दो फीट, अढ़ाई अढ़ाई फीट ये दोनों तरफ से छोड़ते तो इनका घर ही अच्छे तरीके से नहीं बन पाता। लेकिन जरूरी होता है दोस्तों घर के बगल में जो है वो जगह छोड़ना। तो उम्मीद करता हूं इस चीज को आप समझेंगे। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार दोस्तों।